Hello friends, solar charcha with Krishna में फिर आपका स्वागत करता हूं। मैं krishna shrivastava। दोस्तों आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे, आपने सुना होगा कि ऐसा जब हम भी ट्रेनिंग में जब पढ़-, बच्चों को पढ़ाते हैं या बुक्स में हम देखते हैं या गूगल पे सर्च करते हैं कि Tilt angle कितना रखना चाहिए, तो उसमें आपको एक थंब रूल करके आता है कि जितना जिस साइड का Latitude angle है उतना ही आप उसका Tilt angle रख दीजिए। लेकिन क्या एक्चुअल में ऐसा होता है? तो आज के वीडियो हम इसी जो ये पॉइंट है हमारा, जो ये बात है, जो ये फॉर्मूला है, या हम ये कहें कि ये जो किसी भी प्रकार का थ्योरम है, तो इसे हम प्रूव करके देखेंगे क्या एक्चुअल में Latitude angle या किसी भी साइड का जो Latitude है, है ना, उसके अकॉर्डिंग अगर मैं Tilt angle रखता हूं तो मुझे मैक्सिमम जनरेशन मिलेगी। क्या वो मेरे एवरेज है? सन की पोजीशन तीनों मंथ में जो चेंज होती है तो वो क्या उसकी एक्चुअल पोजीशन मुझे एवरेज मिल जाएगी अगर मैं किसी भी साइड के Latitude के अकॉर्डिंग मेरा Tilt angle रखता हूं तो? तो आज हम यही देखेंगे। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो शुरुआत करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और ज़्यादा से ज़्यादा जो भी, अ, वीडियोस के लिंक है उसे अपने व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, आपके सोशल मीडिया के जो भी प्लेटफॉर्म है, लिंक्डइन पे प्लीज़ शेयर करिए, ताकि हम सोलर की skill education को, जो एक्चुअल बहुत ज़रूरी है। अभी मार्केट में सोलर का नाम उतना अच्छा नहीं है क्योंकि नॉन टेक्निकल लोग मार्केट में सोलर का काम कर रहे हैं, जिन्हें बेसिक सोलर का छोटा-छोटा जो टेक्निकल सावधानी बोले या प्रॉपर इंफॉर्मेशन बोले वो नहीं पता है, जिसके कारण वो क्या करते हैं, गलत सिस्टम लगा देते हैं। सिस्टम हमारा प्रॉपर वर्क नहीं करता, जिसके कारण ऐसा कहते हैं कस्टमर की यार हमें सोलर से प्रॉफिट नहीं हुआ। तो यही है, एक प्रयास है, एक कोशिश है कि सोलर की जो skill education है ये फ्री ऑफ कॉस्ट सब तक पहुंच सके। तो प्लीज आप सारे वीडियोस की लिंक को अपने सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे शेयर कर दीजिए। तो वीडियो शुरू करता हूं मैं। हम ये देखेंगे कि tilt angle equal to latitude angle why क्यों रखते हैं, और अगर ये सही है तो देखिए ये आपके मेनली हमें पता है कि हमारे जो सन की पोजीशन है 21 जून जब हमारा सबसे बड़ा दिन होता है तो बिल्कुल टॉप पे हो जाती है। अगर एल्टीट्यूड एंगल बोलूं तो इस समय मेरा मैक्सिमम आएगा, और जब एल्टीट्यूड मैक्सिमम आएगा मीन्स मेरा जो सोलर का Tilt angle है वो मेरा सबसे कम होगा, क्योंकि सोलर का जो Tilt angle है वो क्या होता है, 90 माइनस सन का एल्टीट्यूड एंगल, ठीक है। और इक्कीस, जहां मैं 21 दिसंबर की बात करता हूं तो वहां मेरा जो सोलर है उसका एल्टीट्यूड एंगल सबसे कम होता है। आप फोटो में देख सकते हो इसमें स्लाइड में 21 दिसंबर को सोलर की पोजीशन आप देखो सबसे नीचे है, जबकि 21 जून को बिल्कुल टॉप पे है। तो मेरे सन की जो भी मूवमेंट होगी वो 21 जून से 21 दिसंबर के बीच ही होगी। मुझे मेरे, चूंकि मैं फिक्स स्ट्रक्चर लगा रहा हूँ मेरे प्रोजेक्ट में, तो जब मैं फिक्स स्ट्रक्चर लगा रहा हूँ तो क्या होगा कि मेरा फिक्स स्ट्रक्चर मुझे ऐसा लगाना पड़ेगा कि अगर मैं उसे एडजस्ट नहीं कर रहा हूँ मौसम के अकॉर्डिंग, फिर भी मुझे मैक्सिमम जनरेशन मिल सके। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, हम यही चीज देखेंगे कि हमारा ये मैक्सिमम हमें जनरेशन दे रहा है या नहीं। तो ये दोनों के बीच के मैं क्या करता हूँ, ये आप देखो, ये मेरे तीन मंथ हैं, 21 जून गर्मी का मौसम, 21 दिसंबर ठंड का मौसम, सबसे बड़ा दिन और सबसे छोटा दिन। इसके बीच मेरा आता है बारिश 21 मार्च को, है ना। तो इन दोनों के ये बीच में रहता है मेरा जुलाई या अगस्त के समथिंग। ये आप देखो, ये पूरे 12 महीने में सन की पोजीशन है। 21 जून, फिर आपका जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, सबसे नीचे मेरा सूरज आया, उसके बाद फिर ये ऊपर जाने लगता है। तो फिर दिसंबर के बाद जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई। तो ये पूरे एक साल में मेरे सन की पोजीशन है इक्कीस इक्कीस तारीख पे, सारे बारह मंथ में। अब मैं इसके अकॉर्डिंग क्या करूंगा, हर मंथ में मेरे सोलर का एल्टीट्यूड एंगल कितना होगा ये मैं निकालूंगा। तो ये तो ये हमें हमारी भोपाल लोकेशन का डेटा मिल गया है, जहाँ का Latitude angle मेरा तेईस डिग्री है। तो इधर मैं क्या कर रहा हूँ, पूरे बारह मंथ के मेरे सन की क्या पोजीशन है इक्कीस जून पे, और ये जितने भी एंगल है ये सब मैंने पीक पे लिया है, मतलब बारह से साढ़े बारह बजे के बीच में जब सेंटर में ट्रू साउथ में मेरा सन रहेगा तब उसकी क्या एक्चुअल एल्टीट्यूड हाइट या एंगल रहेगा वो मैंने ये लिए हैं। तो 21 जून को आप देखो 89.8, 21 जुलाई को 87.2, 21 अगस्त को 78.8, 21 सितंबर में 66.4, अक्टूबर में 56.1, नवंबर में 46.8, दिसंबर में 43.3। दिसंबर के बाद जब बिल्कुल नीचे आ जाता है सन, उसके बाद फिर धीरे धीरे इसका एंगल जो है ये बढ़ने लगता है। तो फिर दिसंबर के बाद जनवरी में देखो आप 43 से 46 हो गया, फरवरी में 56, मार्च में 66, अप्रैल में 78, मई में 87 और जून में आपका नवासी दशमलव आठ, एट्टी नाइन पॉइंट एट। तो जब एल्टीट्यूड एंगल हमारा ये है तो हमारे सोलर का Tilt angle क्या होगा हम जानते हैं, 90 माइनस एल्टीट्यूड एंगल होता है। मीन्स अगर मेरे सन का एल्टीट्यूड एंगल 90 है तो उसके लिए मैं सोलर का Tilt angle क्या रखूंगा, जीरो रखूंगा। 90 सोलर का एल्टीट्यूड एंगल मतलब बिल्कुल मेरे सिर पे है मेरा सोलर जो है, तो उसके लिए मैं कैसे लगाऊंगा, फ्लैट रख दूंगा रूफ पे मेरे सोलर पैनल को, तो वहां Tilt angle कितना हो गया, जीरो। तो ये उसी फॉर्मूले से है 90 माइनस एल्टीट्यूड एंगल, तो ये मेरा आ गया। तो मैंने पूरे जितने भी मंथ हैं उसके Tilt angle की पोजीशन निकाली कि अगर मैं इस Tilt angle पे रखूंगा, जैसे जून में है तो मैं अगर मैं पॉइंट टू डिग्री पे रखता हूं मेरे सोलर को, तो वो परपेंडिकुलर टू द सन रहेगा। मैक्सिमम जो सन रेज है वो परपेंडिकुलर मेरे मॉड्यूल पे आएगी। यदि मैं दिसंबर में बात करता हूं तो दिसंबर में अगर मेरे सोलर का एल्टीट्यूड एंगल 43 है और मुझे सोलर डायरेक्ट परपेंडिकुलर करना है तो मैं 46.7 डिग्री लेके उसका Tilt angle मॉड्यूल अगर लगा दूंगा तो मेरा सोलर से डायरेक्ट परपेंडिकुलर उसके लंबवत रहेगा। तो अब आप इसमें देखो मैं क्या करूंगा, ये जितने मेरे Tilt angle आए हैं जून से लेके दिसंबर के, आप इनका टोटल करिए, point two plus two point eight plus eleven point two plus twenty three point six plus thirty three point nine plus forty three point two plus forty six point seven. जब आप इनका टोटल करके डिवाइडेड बाय सेवन करेंगे, सेवन क्यों? क्योंकि ये सात रीडिंगें हैं। जब आप डिवाइडेड बाय सेवन करेंगे तो आपको एवरेज एंगल क्या मिलेगा, 23.04। इसका मतलब मेरा जो Latitude angle है 23 डिग्री का, ठीक है, उतना ही मेरा एवरेज एंगल आ रहा है। इसमें भी अगर आप देखो जो ये टेबल बनी है तो point two, two point eight, eleven point two, उसके बाद 23.6, उसके बाद फिर आपका ये बढ़ता है एंगल दिसंबर तक, उसके बाद फिर जब ये कम होता है तो बीच में मेरा सेंटर पे क्या आ रहा है एवरेज, तीन रीडिंग ऊपर है उसके, तीन रीडिंग नीचे है, एवरेज में क्या है 23 डिग्री है, ठीक है। इसका मतलब अगर मैं भोपाल में मेरे सोलर पैनल को 23 डिग्री पे लगाऊंगा तो जब मेरा सोलर का एल्टीट्यूड एंगल बढ़ेगा, ठीक है, गर्मी जब आएगी तब भी मुझे मैक्सिमम जनरेशन मिलेगा, और जब ठंड में नीचे जाएगा मेरा सोलर तब भी मुझे मैक्सिमम जनरेशन मिलेगा। मतलब अगर मैं इस पुरानी स्लाइडों से देखूं तो पुरानी स्लाइडों से क्या होगा मेरा कि जो सन की पोजीशन है ये, ठीक है, इसमें ये बीच में जो ये सन है इसके इस तरफ का भी जनरेशन मुझे मिलेगा सन रेडिएशन, और इसके इधर की भी रेडिएशन मिलेगी, तो जो मेरा जनरेशन होगा वो सबसे ज्यादा मिलेगा एवरेज में अगर मैं निकालूं तो। ऐसे तो डायरेक्ट इसी पे मिलेगा अगर यहाँ रखूंगा यहाँ रखूंगा एक्चुएटर लगा के, लेकिन अगर मैं फिक्स स्ट्रक्चर में बात करूं तो अगर मैं ये 21 मार्च और सितंबर की पोजीशन पे रख देता हूं मेरे सन को, तो मुझे इधर का भी जनरेशन मिलेगा और इधर का भी जनरेशन मिलेगा। तो अगर ये कहा जाता है कि जितना किसी साइड का Latitude angle है आप उतना ही Tilt angle रख दीजिए, तो ये बिल्कुल सही बात है। इस टेबल से ये चीज प्रूफ होती है। आप क्या करिए, आप जहां रहते हैं वहां के सन की पोजीशन निकाल लीजिए पूरे 12 मंथ की। और आप अगर अब ये पूछोगे कि सर ये कैसे निकालना है, तो आप मेरे पुराने वीडियो की प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, वहां मैंने आपको तीन प्रकार की वेबसाइटें दी हैं जिससे आप सन की पोजीशन निकाल सकते हैं। एक मोबाइल ऐप के बारे में बताया था, दो वेबसाइट के बारे में बताया था जिससे हमें सोलर का डेटा या Tilt angle का डेटा मिल जाता है, एजीमुथ एंगल मिल जाता है, एल्टीट्यूड एंगल मिल जाता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर अब आपसे कोई पूछता है कि क्यों हम Tilt angle के बराबर ही Latitude या Latitude के बराबर Tilt angle लेते हैं, तो आप इजीली उसे एक्सप्लेन कर सकते हो कि सर क्योंकि वो वो सेंटर का एवरेज एंगल है जिसके ऊपर होता है हमारा, ठीक है, जो सन की पोजीशन है, और उससे नीचे चेंज होती है अलग अलग मंथ में। तो ठीक है, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। फिर मिलेंगे हम और आप एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक नए डिस्कशन के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।